स्वागत है प्यारे बच्चों, आज हम द रोड नॉट टेकन यह पोएम हिंदी में देखेंगे। द रोड नॉट टेकन यह पोएम रॉबर्ट फ्रॉस्ट द्वारा लिखित है। वह एक अमेरिकन कवि थे। वह ग्रामीण जीवन के अपने यथार्थवादी चित्रण और अमेरिकी बोलचाल भाषण के लिए जाने जाते हैं। यह कविता 1916 में पहली बार प्रकाशित हुई थी। यह कविता हमारे द्वारा किसी विकल्प के लिए निर्णय लेने पर आधारित है। अर्थात हमारे पास किसी चीज़ को करने के लिए कई विकल्प होते हैं, लेकिन हमें यह निर्धारित करना होता है कि हमें कौन सा विकल्प चुनना है, हमें कौन सा रास्ता चुनना है। So let's we start the poem. Two roads diverged in a yellow wood and sorry I could not travel both. Poem की इन लाइंस में कवि रॉबर्ट फ्रॉस्ट अपनी एक यात्रा का वर्णन करते हैं जिसमें वे किसी घने जंगल के मध्य से होकर गुजरते हैं। जंगल में अधिकांश पेड़ों के पत्ते पीले पड़ चुके हैं, जिसकी वजह से जंगल पीले रंग का दिखाई दे रहा है। येलो वुड मीन्स पीला जंगल। पीला जंगल का मीनिंग यह है कि पतझड़ का मौसम है और पतझड़ में सभी पेड़ों के पत्ते पीले हो जाते हैं। चलते चलते एक मोड़ ऐसा आता है कि जहाँ पर रास्ता दो भागों में बंट जाता है। तो जहाँ से दो रास्ते शुरू होते हैं, एक रास्ता एक तरफ जाता है और दूसरा रास्ता दूसरी तरफ। तो कवि इस सोच में पड़ जाते हैं कि वो कौन सा रास्ता चुने। यहाँ पर वो कह रहे हैं कि मुझे माफ़ करना, मैं अकेला यात्री होने के कारण दोनों रास्तों पर एक साथ नहीं चल सकता।
And be one traveller long I stood and looked down one as far as I could, to where it bent in the undergrowth.
यहाँ पर कवि कहते हैं कि मैं बहुत देर तक वहाँ पर खड़ा रहा और दूसरा रास्ता जो जा रहा था उसे वहाँ तक देख रहा था जहाँ तक मेरी नज़र जा रही थी। वह रास्ता आगे जाकर मुड़ा हुआ था और उसके छोर पर कई झाड़े पेड़ पौधे दिखाई दे रहे थे।
Then took the other as just as fair, and having perhaps the better claim. तो बच्चों, दोहरे रास्ते पर खड़े होकर कवि दोनों ही रास्ते को अच्छी तरह से देखते हैं और यह निर्णय करते हैं कि वह दूसरे रास्ते से जाएंगे, क्योंकि वह रास्ता कवि को अपने लिए सही लग रहा है।
Because it was grassy and wanted wear, though as for that the passing there. कवि उस रास्ते के प्रति अधिक आकर्षित महसूस कर रहे थे क्योंकि वह रास्ता घासदार था, उस रास्ते पर हरियाली थी और ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो रास्ता ज़्यादातर उपयोग में लाया गया नहीं है। इससे हमें यह पता चलता है कि कवि ने वह रास्ता चुना है जो ज़्यादातर लोग नहीं चुनते।
Had worn them really about the same. हालांकि दोराहे पर खड़े होकर समान रूप से सड़कें अच्छी तरह से उपयोग की गई लगती थी। And both that morning equally lay in leaves no step had trodden black. यहाँ पर कवि कहते हैं कि उस सुबह वे दोनों ही रास्ते समान रूप से उन पत्तों से ढके हुए लग रहे थे जो लोगों के कदमों की आहट से काले नहीं हुए थे।
इसका मतलब यह है कि दोनों ही रास्तों पर ज़्यादातर लोग आते जाते नहीं होंगे।
Oh, I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. कवि यहाँ पर दोनों रास्तों में से एक रास्ते को चुनकर दूसरे रास्ते को किसी और दिन के लिए छोड़ देते हैं। कवि को यह बात भी पता है कि जिस रास्ते पर वह चल रहे हैं उस रास्ते को आगे जाकर कई मोड़ और कई नए रास्ते जुड़ेंगे। तो कवि को इस बात का भी अंदेशा है कि शायद ही वह फिर से उस छोड़े हुए रास्ते पर दोबारा लौट पाए जहाँ पर वह पहले खड़े होकर दोनों रास्तों को देख रहे थे।
I shall be telling this with a sigh somewhere ages and ages hence. Two roads diverge in a wood and I, I took the one less travelled by, and that has made all the difference.
यहाँ पर कवि कहते हैं कि आगे भविष्य में मैं आह भरते हुए कहूँगा कि मेरे पास दो रास्ते थे, उन दोनों रास्तों में से मुझे एक रास्ता चुनना था, लेकिन मैंने वो रास्ता चुना जो बहुत ही कम लोगों ने चुना था, और आज मुझ में बाकी लोगों से जो भी कुछ अलग बात है वह उसी रास्ते को चुनने का परिणाम है। यानी कि आज मैं जिस मुकाम पर हूँ वह उसी रास्ते का परिणाम है। तो बच्चों, इस कविता से हमें यह सीख मिलती है कि हमारे लाइफ में भी कभी ऐसा मोड़ आ सकता है कि जब हमें दो रास्तों में से एक ही रास्ता चुनना पड़े। कई विकल्प होते हैं हमारे सामने चुनने के लिए, लेकिन हमें वही रास्ता चुनना चाहिए, वही विकल्प चुनना चाहिए जो हमारे लिए सही हो, कि आज जो रास्ता हम चुनते हैं उसका परिणाम हमें भविष्य में दिखाई देता है। तो बच्चों, आई होप यह पोएम आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। यह वीडियो देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर यह वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नई वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए साथ में जो बेल आइकॉन दिया है उसे प्रेस करना ना भूलें।